Hi this is Giriraj Prasad एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। चलो तो देखते हैं। तो क्वेश्चन है हमारा integration sine x plus cos x upon root sine two x from pi by six to pi by three ठीक है? तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को सोल्व चलो देखते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है? जब भी नीचे साइन टू एक्स दिखे, ठीक है? और ऊपर sine x plus cos x या sine x minus cos x दिखे तो कैसे करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व? इस टाइप के काफ़ी क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएँगे और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है? यहाँ पे जैसे हो सकता है nine plus six nine plus sixteen sine two x है ना? तो ऐसा भी एक क्वेश्चन है। तो कैसे करेंगे उनको सोल्व? चलो देखते हैं। तो क्या करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन में one plus sine two x या one minus sine two x बनाते हैं। तो उसको बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ वन ऐड करेंगे और वन माइनस कर देंगे। वन क्या किया यहाँ पे, ऐड किया और वन क्या किया, माइनस किया। चलो एक बार अलग कलर से कर देता हूँ मैं। वन ऐड किया और वन माइनस किया। अब उसके बाद क्या करते हैं, ध्यान से देखो, अगर ऊपर sine x plus cos x है तो नीचे one minus sine two x होना चाहिए, और अगर ऊपर sine x minus cos x है तो नीचे वन माइनस, वो sorry one one plus sine two x होना चाहिए, ठीक है। चलो देखो तो अब ध्यान से, तो ये हो गया अपना पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री। बहुत ईजी क्वेश्चन है ना, कुछ ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, जैसा क्वेश्चन दिख रहा है उतना हार्ड है नहीं। चलो देखो, तो नीचे देखो ध्यान से, यहाँ वन, इस वन को कुछ नहीं किया मैंने, वन सेम छोड़ दिया, इन दोनों में से माइनस कॉमन ले लिया, तो माइनस कॉमन लेंगे तो ये वन हो जाएगा प्लस का और ये साइन टू एक्स हो जाएगा माइनस का, one minus sine two x, ठीक है। तो नीचे one minus sine two x बना लिया, कैसे बनाया, प्लस वन किया माइनस वन किया, इन दोनों में से माइनस कॉमन ले लिया तो ये बन गया one minus sine two x, क्योंकि ऊपर था sine x plus cos x तो इसलिए one minus sine two x बनाया। अब ध्यान से देखो, जो one minus sine two x है वो किसके इक्वल होता है ये हमको पता होना चाहिए। One minus sine two x, देखो वन को लिख सकते हैं sine square x plus cos square x, और जो साइन टू एक्स है यहाँ साइन टू एक्स का फॉर्मूला लगा सकते हैं। क्या होता है साइन टू एक्स का formula, two sine x into cos x, दिख रहा है ये? हाँ ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से, ये बन गया अपना a square plus b square minus two a b, तो जो कि होता है हमारा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो बस इसको वो लिख देंगे, तो यहाँ आ गया हमारा पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री, ऊपर है हमारा sine x plus cos x, नीचे है रूट में वन माइनस, और ये one minus sine two x को क्या बताया मैंने, क्या लिख देंगे, sine x minus cos x का होल स्क्वायर। बस इसके बाद क्वेश्चन बिल्कुल इजी है, ठीक है, इसके बाद का क्वेश्चन बिल्कुल इजी है। क्या करना है, बस तुमको टी लेट कर लेना है। किसको टी लेट करना है, sine x minus cos x को, sine x minus cos x को टी लेट किया तो इसका डिफ्रेंशिएशन देखो ऊपर दिख रहा है हमको, है ना। तो क्या होता है, sin x का डिफ्रेंशिएशन कोस एक्स माइनस और कोस एक्स का माइनस sin x, तो ये बन जाएगा plus sine x d x is equal to d t. चलो तो ये हो गया हमारा यहाँ से पाई बाई सिक्स से पाई बाई थ्री, और जो sine x plus cos x into d x है ये पूरा का पूरा किसमें चेंज हो जाएगा, डी टी में। तो यहाँ लिख सकते हैं इसकी जगह पे वन डी टी, नीचे आ गया रूट में वन माइनस, और ये तो पूरा टी बना ही दिया हमको हमने, तो वन माइनस टी स्क्वायर, ठीक है। बस अब यहाँ पे फॉर्मूला लग गया, कौन सा फॉर्मूला, साइन इनवर्स वाला, sine inverse x by a, तो ये बन गया साइन इनवर्स टी। और अच्छा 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 लिमिट चेंज करना भूल गए, तो लिमिट और चेंज कर लेते हैं। <clears throat> देखो जब x की जगह, पहले तो ये मैं हटाता हूँ क्योंकि डी टी लिख दिया तो टी की लिमिट लिखनी है, ठीक है। तो टी की लिमिट क्या आएगी, देखो जब x की जगह पाई बाई सिक्स लिखते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे देखो x की जगह पाई बाई सिक्स लिखते हैं, पाई बाई सिक्स मतलब हो गया थर्टी डिग्री, तो sine thirty minus cos thirty equal to t. तो यहाँ साइन थर्टी की वैल्यू होती है one by two minus cos thirty की root three by two equal to t. तो यहाँ पे जो टी की लिमिट आएगी वो क्या आएगी, one minus root three, two LCM ले लेंगे, है ना, one minus root three upon two. और जब लेंगे हम क्या, पाई बाई थ्री, है ना, पाई बाई थ्री, तो यहाँ पाई बाई थ्री रखते हैं, तो साइन पाई बाई थ्री की डायरेक्ट वैल्यू रख रहा हूँ, साइन पाई बाई थ्री मतलब साइन सिक्सटी, जो कि होता है root three by two minus one by two, है ना, कोस सिक्सटी की one by two equal to t. तो यहाँ पे टी की जो वैल्यू आएगी वो आएगी हमारी root three minus one by two. तो ये हो जाएगी हमारी नई लिमिट टी के रेस्पेक्ट में, one minus root three by two, और ये हो जाएगी root three minus one by two. बस अब टी की जगह लिमिट पुट कर देंगे तो अपना आंसर क्या आएगा भाई, ये आएगा साइन इनवर्स, पहले अपर लिमिट पुट करेंगे तो जो कि आएगी root three minus one by two minus, फिर आएगा sine inverse, lower limit put कर देंगे टी की जगह one minus root three by two. अच्छा अब एक चीज़ हमको पता होनी चाहिए क्या, कि साइन Sine inverse minus theta होता है equal minus of sine inverse theta, मतलब यहाँ से एक माइनस कॉमन ले लेंगे वो बाहर आ जाएगा, ठीक है, तो प्लस हो जाएगा। तो ये क्या बना हमारा sine inverse root three minus one by two, और ये हो गया प्लस, और यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे रूट थ्री प्लस का और वन माइनस का हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा sine inverse root three minus one by two. तो ये अब डबल हो गया, तो क्या आएगा final answer, two sine inverse root three minus one by two, और ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। तो बहुत इजी क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इनको एक बार अच्छे से कर लेना, ठीक है। Okay, thank you very much, God bless you.